रावन हिंदू धर्म के रामायन महाकाव्य का एक प्रमुख पात्र है। वो लनका के राजा था और उसे अपनी असाधारन शक्ती, विद्वता और तपस्या के लिए जाना जाता है। रावन के दस सिर्थे, जिनके कारण उसे दशानन या दश्मुख कहा जाता है। वो भगवान शिव का बहुत बड़ा भक्त था और उसे अनेक वर्दान प्राप्त थे, जिनके कारण उसे अजयय माना जाता था। हालां कि उसकी अहनकार और अधर्म के कारण उसने राम की पत्नी सीता का अफरन किया, जिससे राम और रावन के बीच युद्ध हुआ। इस युद्ध में राम ने रावन का वद्ध किया, जिसे विजयादश्मी या दशेहरा के रूप में मनाया जाता है। रावन को अक्सर बुराई का प्रतीक माना जाता है, लेकिन उसकी विद्धवता और शिव भक्ती की भी प्रशन साकी जाती है। रावन से जुड़ी कई रोचक बाते और तथियों का उलेक रामायन और अन्य प्राचीन ग्रंथों में मिलता है। यहां रावन से जुड़े कुछ रोचक तथे दिये गए हैं। एक, दस सिरों का प्रतीक, रावन के दस सिर असल में उसके दस गुनों का प्रतीक माने जाते हैं, जैसे की काम, क्रोध, लोब, मुह, मद, मतसर, घृना, अहनकार, बुद्धी और विवेक। यह उसके भीतर के विविद पहलूओं का प परम भक्त था। उसने शिव को प्रसंद करने के लिए कैलाश परवत को उठाने का प्रयास किया, जिससे शिव ने उसे दबा दिया। रावन ने फिर शिव तांडव स्तोत्र की रचना की और शिव ने उसे माफ कर दिया और आशिरवाद भी दिया। तीन, विद्वान और पंडेत, रावन वेदों और शास्त्रों का महान ज्यानी था। उसे शिव तंडव स्तोत्र की रचना का श्रे भी दिया जाता है। वो संस्कृत, जोतिश, तंत्र और आयूरवेद का विद्वान था। 4. माता सीता से रावन का व्यवाहर, सीता का अफरन करने के बाद भी, रावन ने कभी उन्हें छुआ नहीं, बल्कि उसने सीता से विवाह का प्रस्ताव रखा। उसके अहनकार और शक्ती के बावजूद, उसने मर्यादा को बनाए रखा और सीता के प्रति सम्मान का उसे ये भी पता था कि राम उसका वध करेंगे, फिर भी उसने सीता को लोटाने से इंकार किया, क्योंकि उसे अपने कर्मों का परिनाम भोगना स्वीकार था। 6. मंदोदरी, रावन की पतनी, अत्यंत बुद्धिमान और विवेक्षील थी। वो रावन को बार बार चेतावनी देती थी कि सीता को लोटा दे और राम से युद्ध ना करें, पर रावन ने उसकी बातों को नजरंदाज कर दिया। 7. विमान का स्वामी, रावन के पास पुश्पक विमान था, जिसे उसने अपने भाई कुबेर से चीना था। यह विमान इच्छानुसार कहीं भी उड़ सकता था और बहुत शक्तिशाली था। 9. परम शक्तिशाली योद्धा, रावन ना केवल एक कुशल योद्धा था, बलकि उसने कई देवताउं, दैतियों और अन्य प्रानियों को भी पराजित किया था। उसकी शक्ति इतनी थी कि उसने स्वर्ग पर आक्रमन करके इंद्र को भी पराजित कर दिया था। 9. रावन का वद्ध और पुनरुत्थान, रावन के छोटे भाई विभीशन ने राम को बताया कि रावन की मृत्यू तबी संभव है जब उसके नाभी में तीर मारा जाए, क्योंकि वहीं उसकी अमर्ता का रहस्य छेपा था। 10. रावन का अंतिम संस्कार, रावन के अंतिम संस्कार के समय, राम ने लक्षमन को रावन के पास भेजा था ताकि वह रावन से ज्ञान प्राप्त कर सके, ये दिखाता है कि राम ने भी रावन की विद्वता का सम्मान किया। रावन के जीवन में अच्छाई और बुराई दोनों का मिश्रन था यही कारण है कि उसे एक जटल और बहुस्तरिय चरित्र के रूप में देखा जाता है